पत्रकार जागेंदर सिंग की हत्या के विरोध में पत्रकारों ने दिल्ली के जंतर मंतर पर कैंडल माश निकाला पत्रकारों पर आई दिन हमले होते रहते हैं यह कोई पहला मामला नहीं है जिसमें किसी पत्रकार की हत्या की गई हो पत्रकार जागेंदर सिंग ने सच्चाई को सामने लाने के लिए यूपी के मंतरी के खिलाफ खबर लिखने की हिम्मत क्या दिखाई कि उनकी हत्या कर दे गए आरोपी मंतरी को यी बात इतनी नागवाल लगी कि उसने पत्रकार को जिन्दा जलवा दिया इसी बास से आक्रोशित पत्रकारों ने यूपी सरकार और यूपी पोलीस पर मिलकर हला बोला जंतरमंतर पर केंडल मार्च निकाल यूपी सरकार और यूपी पोलीस के खिलाव जम कर नारे बासी की सम्विधान में मीडिया को चौथा स्थान का दर्जा दिया गया है लेकिन पत्रकार जागेंदर की मौत ने एक बाफ फिर ये साबित कर दिया है कि पत्रकारों की जान की कोई कीमत नहीं है सच को उजागर करना आज भी मुश्किल है वहीं यूपी सरकार ने इस मामले में CBI जाँच के आदेश दे दिये है मुख मांग यह है कि यूपी सरकार जिवन परभाव से मंतरी और आरूपी मंतरी और आरूपी पुलिस अदिगारी को उनके पत्र से बरखास्त करें ताकि नया ही प्रखेरिया में कोई बाधा ना आ सके साथ ही इस पूरे मामले की judicial inquiry कराए जाए यूपी सरकार की ओर से और जो आरूपी है उनने सक सख सोया मिल सके हमने बहुत मार खाई है हम लोग दंगे में जाते हमें चोड़ लगती है पर हम सब की खबर दिखाते है हमारे साथ कोई खड़ा नहीं होता है तो हमको खुद अपने लिए खड़ा होना चाहिए पुलिस वाले पत्रकार को मारते हैं आखिर उनकी क्या गलती तो उन्होंने सिर्फ एक खबर तो दिखाये तो जो सच्चा ही है लोग तंत्रा चौथा स्थम्ब है वह हम दिखाएंगे हम घरेंगे नहीं जो हमारा काम है तो हम करेंगे चाहिए उईपी सरकार हो चाहिए किंद्र सरकार हो पत्रकार किसी के आगे नहीं जुकता और ना ही जुकेगा जिन जहाडे पत्रकार को ज़ाज जिए पुलीस के दुआरा तो इस तरह कानून करक्षा बन गए इस तरह कि आप देख रहे हैं अकर हमें रुच्छा निक रहेंगे तो ऐसी चलता है पूलिप अंदर युवास इंद्रिया सब्सक्रियस के अखिले से आधा लेकिन उसके ब लिए इस तरह में अले पाब की जारे को लोग जवस्ती मेडिया को बड़े-बड़े ग्राने अप्लेट ने तो वी हो दिखाते ने हम एब विरोत करना पड़ेगा वहां जाम काम करते हैं वह वह विरोत करना पड़ेगा अधरर आप भी परसंग तो एकि जाना के देख